आई गाईज वेलकम टूडेज निउज जाम कराते हैं इंटर्टीन्मेंट की दुनिया से आपका डैरेक कनेक्शन मैं हूँ सपना और आज हम बात करेंगे रितिक रोशन की आने वाली फिल्म क्रिश फोर की बता दे की राकेश रोशन ने क्रिश फ्रेंचाइज की नई फिल्म यानि की क्रिश फोर को लाने की तयारी शुरू कर दी है और इसके लिए वो दिन रात मेहनत करते हैं नजर आ रहे हैं इस बार फिल्म की कहानी काफी डिफरेंट तरीके से होगी कहा जारा है कि फिल्म में क्रिश को ऐवेंचर इंड गेम्स की तरह पीछे के काल में जाते हुए दिखाया जाएगा यानि की समय में पीछे जाके क्रिश अपने पिता यानि की रोहित महरा को वापस लेके आएंगे क्योंकि सिर्फ वही हैं जो जादू से बात कर सकते हैं इस फिल्म में आपको जादू की वापस से इंट्री दिखाई जाएगी और साथ ही रोहित महरा जो की एक वैग्यानिक है उनको वापस से लाया जाएगा और इसके लिए सारुख खान के वीजूल इफेक्स कंपनी की जरुवत पड़ सकती है इस फिल्म के लिए राकेश रोशन खुद बहुत महनत करते नजर आ रहे हैं इसके साथ ही क्रिश के तैारी के लिए रिटिक रोशन भी काफी ज़्यादा महनत कर रहे हैं अपने बोड़ी पे और अपने खान पान पे पूरी तरह ध्यान देते हुए वो भी अपने सूपर हिरो अवतार के लिए तैयार हो चुके हैं आप Krish को देखने के लिए कितने excited हैं ये हमें comment करके बताएं और इनसे जुड़ी और जानकारी के लिए हमारे साथ बने रहे हैं Thank you so much